हेलो बच्चों, इससे पहले के वीडियोज़ में मैंने ऑप्टिक्स और टाइप्स ऑफ ऑप्टिक्स और basic points of on geometrical optics के बारे में रखा, जिसमें थर्ड वीडियोज़ में मैंने basic points on geometrical optics में कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट को रखा, लेकिन उसको जब यूट्यूब में अपलोड किया तो टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण हुआ ये कि उसमें जो भी वर्ड लिखे हुए हैं वो साफ-साफ नहीं दिख रहे हैं, तो कुछ बच्चों को परेशानियां भी हुई होंगी। लेकिन इन, इस परेशानी को आप सॉल्व कर सकते हैं यदि मैं जो अभी सलाह दे रहा हूँ वो आप करेंगे तो। आप क्या करिए, वीडियोज़ नंबर फर्स्ट में मैंने कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट को लिखा है लेकिन उसके विषय में बताया नहीं है, तो आप वहाँ से कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट को लिख, कॉपी में लिख ले और तब वीडियोज़ नंबर थ्री को पुनः सुने, तो आपको बात समझ में आ जाएगी, है ना। तो उससे क्या होगा कि आपको आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आप सब वीडियोज़ नंबर थ्री को पूरा सुनेंगे। साथ ही बच्चों, मैं आप सभी को, को एक राय देना चाहूँगा कि वीडियोज़ में कुछ दिखे या नहीं दिखे, कभी-कभी ऐसा हो जाती है टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण, तो आप क्या करें कि वीडियोज़ को पूरा ज़रूर से सुनें और जब पीडीएफ भेजा जाता है तो उस समय नोट्स बनाएं। हालांकि मेरे द्वारा पुनः पीडीएफ मेरा सब्जेक्ट में पूरा नहीं, नहीं भेजा जाएगा ऑप्टिक्स में, ठीक है, बाकी सर का भेजा जाएगा। चूँकि मैं अपने नोट्स को टाइप करा के ही भेज रहा हूँ, इसीलिए, और मुझे लगता है कि जिस दिन प्रॉब्लम होगी इस प्रकार से मैं उसको सलाह रखूँगा। और वीडियोस को पूरा देखें, देखिए मतलब वीडियोस को कम से कम पूरा सुने और जो कल बताया गया था उसको कोरिलेट करने का प्रयास करें। पाँच से सात वीडियो या आठ वीडियोस तो आपको भेजी ही जाती है, तो उसको थोड़ा ध्यान रखें और पूरा का पूरा वीडियोस देखें या सुने, ठीक है। और जो बच्चे नहीं कर रहे होंगे, निसंदेह वह अपने भविष्य को कहीं ना कहीं, एक तो कोरोना वायरस आपके भविष्य को प्रभावित किया ही है और आप अपने द्वारा खुद ज़्यादा प्रभावित कर लेंगे। तो कुछ नहीं से अच्छा कुछ सही को के मंत्र को अपनाओ और जो भी दिया जाता है उसको भली भांति लिखो और पूरा का पूरा सुनो, कम से कम सुनोगे और लिखा हुआ रहेगा तो बार बार सुनने से कुछ न कुछ ध्यान आएगी। इसलिए इस बात को समझिए, बच्चे पूरा वीडियोज़ नहीं देख रहे हैं, जो कहीं ना कहीं वह अपने भविष्य को प्रभावित करेंगे। चलिए आइए आज हम सबको reflection of light start करते हैं। ऐसा क्यों मैंने बोला? क्योंकि ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स में मैंने बताया था कि लाइट के दो घटनाओं को हम लोग पढ़ते हैं, लाइट के प्रकाश के दो घटनाओं को पढ़ते हैं, लाइट के टू फिनोमिनाज को पढ़ते हैं। फर्स्ट क्या है? रिफ्लेक्शन, और सेकेंड क्या है? रिफ्रैक्शन। तो पहला क्या है? रिफ्लेक्शन। तो रिफ्लेक्शन इसलिए स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। आइए देखते हैं। आप सभी को टेंथ क्लास में है सो reflection of light, प्रकाश का परावर्तन देखे होंगे। उसी को मैं यहाँ पर केवल इंग्लिश में लिख दिया हूँ, आप लोग उसको देखेंगे जो लिखे हैं और उसका हिंदी मीनिंग करेंगे, उसके अनुसार फिगर को देखने का प्रयास करेंगे। फिर मैं जब फिगर बताऊंगा तो वह है सो आप समझ जाएंगे। When a ray of light, सबसे पहले क्या, जब एक प्रकाश की किरण प्रोपागेट्स, संचरित करता है, चलता है, फ्रॉम ए मीडियम, जैसे यहाँ इंसी वह दिखाया गया है फिगर में इंसिडेंट रे को, कि एक मीडियम से वह क्या है, प्रोपागेट करता है, कौन? Ray of light, एक प्रकाश की किरण, एंड कम बैक, और वापस चला आता है, एंड कम बैक मतलब वापस आता है, टू the same medium, उसी माध्यम में, आफ्टर इंसिडेंट, आफ्टर मतलब के बाद, किसके बाद? आपतित होने के बाद। अब वह आपतित कहाँ पर होगा? जो रे ऑफ लाइट आ रहा है वह आपतित कहाँ पर होगा? ऑन एन ओपेक मीडियम, एक अपारदर्शी माध्यम में। मैंने ओपेक मीडियम के बताया था, उसमें बताया था कि reflection of light के विषय में हम लोग पढ़ेंगे ओपेक मीडियम से होकर के। ध्यान आया? तो अब यहाँ पर पूरा जोड़ दीजिए कि जब एक प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से चलती है और उसी माध्यम में वापस चली जाती है किसी अपारदर्शक सतह से या अपारदर्शी माध्यम से टकराने के बाद, आपतित होने के बाद, आफ्टर इंसिडेंट होने के बाद, then तब this phenomena of light, यह प्रकाश की घटना, is known as, जाना जाता है reflection of light. इसे क्या कहते हैं? प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। जैसे फिगर में आप देखिए क्या दिया गया, फिगर को हम लोग जनरल शब्द से प्रयोग करते हैं रे डायग्राम ऑप्टिक्स में, है ना। यहाँ पर क्या एक बॉक्स नुमा बनाया गया जिसको ओपेक मीडियम मान लिया गया। उधर से क्या दिखाया गया कि एक रे ऑफ लाइट आ रहा है, तो इसीलिए लेफ्ट साइड में लिखा हुआ है इंसिडेंट रे, और वह जहाँ पर आके टकराया यानी ओपेक मीडियम में, उससे एक डॉटेड लाइन दिखाया गया है। वह जहाँ टकराएगा वहीं से सीधे आप लाइन हमेशा खींचिएगा, उसे कह देते हैं नॉर्मल। और फिर वह टकराने के बाद देखिए एक एरो का साइन राइट साइड ऊपर की ओर दिखाया गया है, उसे रिफ्लेक्टेड रेज कहते हैं, रिफ्लेक्टेड रे। और ये पूरा रे डायग्राम आपका है सो प्रदर्शित करता है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट को, है ना, प्रकाश के परावर्तन को। इतना जानने के बाद आप देख रहे होंगे कि इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच एक एंगल का साइन दिया हुआ है, उसे कह रहे हैं हम लोग इंसिडेंट एंगल, आपतित कोण। और दूसरा एंगल राइट साइड में दिया हुआ है नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड एंगल के बीच में, सॉरी मैंने बोला नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड एंगल के बीच में, गलत बोल दिया, यहाँ होगा नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में, ये ना बीच में है, गौर से देखिए इसको, ये ना बीच में है ऐसे, तो हम लोग क्या बोलेंगे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में जो एंगल होता है उसे कहते हैं परावर्तित कोण, रिफ्लेक्टेड एंगल। आशा करते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट आप सभी कोई को समझ में आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन के साथ, और अगर उसमें समय बचेगी तो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन भी बताएंगे। दोनों अलग-अलग चीज़ होती है, टाइप्स ऑफ रिफ्लेक्शन और लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। ये नेक्स्ट वीडियो में समझने का प्रयास करेंगे। Okay, thank you.